Welcome to my YouTube channel basic science. Basic science में हमारी सेल्स की ही क्लास चल रही है, तो चलो आज फिर से सेल को ही कंटिन्यू करते हैं। तो स्टूडेंट, सेल्स में हमारा क्या चल रहा है, तो सेल्स में हम साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट mitochondria जो लिविंग ऑर्गन्स है उसके बारे में स्टडी कर रहे हैं। तो mitochondria आज हम ख़त्म कर देंगे। तो हम mitochondria के पार्ट्स तो हमने देख लिए थे, अब हम आज देखते हैं वर्क ऑफ mitochondria कि माइक्रो mitochondria का क्या वर्क होता है, आखिर ये सेल्स में क्यों पाया जाता है और हमारी बॉडी में ये क्या काम करता है, आज हम ये देखेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट हम देखते हैं फंक्शन ऑफ mitochondria, mitochondria के कार्य। ठीक है, तो जो mitochondria होता है स्टूडेंट, उसमें जो फर्स्ट वर्क होता है वो क्या होता है, सेलुलर रेस्पिरेशन। ठीक है, सेलुलर रेस्पिरेशन मतलब कोशिकीय श्वसन, कोशिका का जो श्वसन होता है, रेस्पिरेशन होता है, वो किस में होता है, mitochondria में। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है कि mitochondria में सेलुलर रेस्पिरेशन होता है। सेलुलर सेलुलर रेस्पिरेशन का मतलब होता है इसमें कोशिकीय श्वसन होता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट हम याद रखेंगे कि mitochondria में एटीपी का प्रोडक्शन होता है, एटीपी स्टोरेज होता है और ट्रांसपोर्ट होता है। ठीक है, अभी आप ये पॉइंट याद रखो, आगे मैं आपको एटीपी के बारे में भी एक्सप्लेन करूंगी कि आखिर ये एटीपी कहलाता क्या है। ठीक है, तो हमने फंक्शन ऑफ mitochondria में फर्स्ट देखा इसमें सेलुलर रेस्पिरेशन होता है। सेकंड हमने देखा mitochondria में एटीपी का प्रोडक्शन होता है, एटीपी का स्टोरेज होता है और एटीपी का क्या होता है, ट्रांसपोर्ट होता है। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमने देख लिया। ठीक है, आपने ये भी सुना हुआ होगा कि mitochondria को सेल का Power house कहा जाता है। क्या कहा जाता है, mitochondria को सेल का Power house कहा जाता है। अब क्यों Power house का मतलब क्या है, बिजली घर। ठीक है, तो क्यों mitochondria को बिजली घर कहा जाता है ये भी हम देखेंगे। ठीक है, हमारे जो न्यूरॉन्स होते हैं ना, हमारे बॉडी में जो न्यूरॉन्स होते हैं, नर्वस सिस्टम में जो न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स की सेल्स में जो mitochondria प्रेजेंट होता है वो न्यूरो हार्मोन का सिंथेसिस करता है। न्यूरो हार्मोन का सिंथेसिस का मतलब न्यूरो हार्मोन का निर्माण करता है। ठीक है, तो हमने mitochondria का क्या क्या फंक्शन देखा। फर्स्ट हमने देखा सेलुलर रेस्पिरेशन मतलब कोशिकीय श्वसन करता है। सेकंड आपने देखा mitochondria में एटीपी का क्या होता है, प्रोडक्शन होता है, मतलब एटीपी बनाया जाता है, एटीपी को स्टोर करके रखा जाता है और एटीपी का ट्रांसपोर्ट होता है। ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट का मतलब होता है परिवहन। ठीक है, फिर हमने देखा mitochondria को सेल का क्या कहा जाता है, Power house कहा जाता है। फिर आपने देखा जो हमारी बॉडी में न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स की जो सेल्स होती हैं और उन सेल्स में जो mitochondria प्रेजेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं, न्यूरो हार्मोन कहते हैं, ठीक है। तो जो हमारे mitochondria न्यूरॉन्स में पाए जाने वाले जो mitochondria हैं वो न्यूरो हार्मोन के सिंथेसिस में हेल्प करते हैं, ठीक है। ये हमने देखा वर्क ऑफ mitochondria. अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आखिर ये एटीपी क्या है, ठीक है। तो चलो स्टूडेंट हम एटीपी के बारे में बात करते हैं। तो एटीपी का फुल फॉर्म तो आपको मालूम ही होगा, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। अब ये जो एटीपी है क्या, हम ये बात करते हैं कि एटीपी है क्या। तो स्टूडेंट ये जो एटीपी ये है, है ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ऑर्गेनिक कंपाउंड का मतलब क्या होता है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक तो आप समझते ही होंगे। ऑर्गेनिक का मतलब होता है कार्बनिक पदार्थ, है ना, कार्बनिक यौगिक जो कार्बन से मिलकर बना हुआ होता है जिसको हम ऑर्गेनिक बोलते हैं, और अकार्बनिक कि जिसको हम इनऑर्गेनिक बोलते हैं जो कार्बन से नहीं बना हुआ होता है ना, इतना तो आपको मालूम ही होगा, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि जो एटीपी है वो एक क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड का मतलब क्या है, कार्बन से बना हुआ कंपाउंड ऑर्गेनिक कंपाउंड कहलाता है। ऑर्गेनिक कंपाउंड को हिंदी में हम बोलते हैं कार्बनिक यौगिक, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम साइंस के स्टूडेंट हैं ना, तो हमको बेसिक इंग्लिश की जो टर्मिनोलॉजी है वो हमको याद रखना है। कुछ ऐसे जो शब्द होते हैं जिसको हमको इंग्लिश में याद रखना रहता है, ठीक है। तो एटीपी क्या है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ऑर्गेनिक कंपाउंड का मतलब क्या होता है, कार्बन से बना हुआ कंपाउंड या कार्बन से बना हुआ यौगिक, जिसे हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड है। फॉर एग्जांपल आपका आरएनए हो गया, डीएनए होगा हो गया, अमीनो एसिड हो गया, प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, ये सब क्या है, हमारी बॉडी में पाए जाने वाले ऑर्गेनिक कंपाउंड के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। ये हमने देखा कि आखिर एटीपी क्या है ना, ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि एटीपी किससे बना हुआ है, कार्बन से बना हुआ यौगिक है। किससे बना हुआ है, कार्बन से बना हुआ यौगिक है, इसीलिए हम इसे ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं। और हमारी बॉडी में और कौन-कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड पाए जाते हैं, तो आरएनए पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है, अमीनो अम्ल पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। ये सब किससे बने होते हैं, कार्बन से बने होते हैं। इसीलिए इनके ही जैसे, जैसे आरएनए हो गया, डीएनए हो गया, अमीनो एसिड हो गया, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट हो गया, इनके ही जैसे जो हम कार्बनिक कंपाउंड क्या है, एटीपी है। और एटीपी का फुल फॉर्म क्या है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। ये हमने देख लिया एटीपी, ठीक है। अब शायद ही कि आपको एटीपी समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि mitochondria को Power house क्यों कहा जाता है। ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि आखिर mitochondria को Power house क्यों कहते हैं, ठीक है। तो हम समझते हैं कि आखिर mitochondria को Power house क्यों कहते हैं, ठीक है।
तो जो हमारी हमारी सेल्स में प्रेजेंट mitochondria है, वो क्या करता है, इस एटीपी को पावर के रूप में स्टोर करके रखता है। पावर का मतलब क्या होता है, शक्ति होती है ना। तो हमारा जो mitochondria है वो शक्ति को, ऊर्जा को, है ना, ऊर्जा एनर्जी की वजह से ही तो हम काम कर पा रहे हैं। आपको मालूम है कि हमारे बॉडी में एनर्जी है तभी हम काम कर पा रहे हैं। अगर आपके बॉडी में एनर्जी ना हो तो आप काम ना कर पाओ। आप दस दिन बेड पे चले जाओ और आपकी बॉडी में एनर्जी ख़त्म हो जाती है तो आप चल भी नहीं पाते हो ना। किसकी वजह से काम कर पा रहे हो? एनर्जी की वजह से। तो जो आपकी बॉडी में जो एनर्जी है वो कहाँ पे स्टोर हो करके रखी हुई है? mitochondria में। और mitochondria में किसके रूप में एनर्जी स्टोर की गई है? एटीपी के रूप में, है ना। ऐसे समझना। एनर्जी है, नॉर्मल हम एनर्जी को जानते हैं कि ऊर्जा के वजह से ही हम काम कर पा रहे हैं, पर हमको ऊर्जा को स्टोर करके तो रखना है कि कब कभी ख़त्म हो जाए तो भी हमारी बॉडी में एनर्जी बनी रहे। मतलब हमारी बॉडी में ऊर्जा का संश्लेषण तो होता रहता है, ऊर्जा तो बनती रहती है, पर कभी हमने दस दिन खाना नहीं खाया या तीन दिन खाना नहीं खाया तो उस टाइम पे भी हमको एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो वो एनर्जी क्या होती है, mitochondria में स्टोर होती है। अब mitochondria में हमने स्टोर कर दिया तो उसको हमको अलग नाम देना पड़ेगा ना, तो अलग नाम देने के लिए हम उसको नाम दे दिया एटीपी, ठीक है। तो mitochondria में जो एनर्जी होती है वो एटीपी के रूप में mitochondria में क्या होती है, स्टोर होती है, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। अब mitochondria में क्या होता है, कैसे एनर्जी बनती है, कैसे एटीपी बनता है, हम ये देखते हैं। तो जो mitochondria में हमारी बॉडी में जो हम ग्लूकोज लेते हैं भोजन से, जो भी ग्लूकोज लेते हैं, तो ये जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज का क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन होता है। फ्रेगमेंटेशन मतलब क्या होता है, ग्लूकोज का विखंडन होता है। ग्लूकोज का विखंडन मतलब ग्लूकोज छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटता है। तो हमने क्या देखा, mitochondria में mitochondria क्या करता है, एटीपी के रूप में पावर या एनर्जी को अपने अंदर स्टोर करके रखता है। अब आखिर आखिर एटीपी कैसे बनता है, तो हमारी बॉडी में जो हम ग्लूकोज लेते हैं तो mitochondria में उस ग्लूकोज का विखंडन होता है। विखंडन का मतलब या फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है ग्लूकोज जो होता है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में क्या होता है, टूटा जाता है, या छोटे-छोटे टुकड़ों में ग्लूकोज को तोड़ते हैं, ठीक है, फ्रेगमेंटेशन होता है, ठीक है। और उससे ही फ्रेगमेंटेशन होने से ही क्या होता है, ग्लूकोज ही छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट करके किस में कन्वर्ट हो जाता है, केमिकल एनर्जी, रासायनिक ऊर्जा में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। और वही रासायनिक ऊर्जा क्या होती है, एटीपी के रूप में स्टोर हो जाती है। और जब भी हम कोई काम करते हैं, जब भी हमारी बॉडी में कोई काम होता है, या आप चलते हो, मूवमेंट करते हो, बात करते हो, या कोई भी वर्क आपकी बॉडी में होता है, तो उसके लिए आपको एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो कहाँ से एनर्जी आती है, क्या आपको बाहर से कहीं कोई एनर्जी देता है? नहीं ना, हम कोई भी काम करते हैं तो एनर्जी हमको हमारी बॉडी से ही मिलती है। तो वो आखिर एनर्जी आ कहाँ से जाती है, तो वो एनर्जी कहाँ से आती है स्टूडेंट, आप जो भोजन में ग्लूकोज लेते हो तो वो ग्लूकोज कहाँ जाता है? mitochondria में। और mitochondria में उस ग्लूकोज को छोटे छोटे टुकड़ों में क्या होता है? तोड़ा जाता है और वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। और कन्वर्ट होने के बाद वो एटीपी के रूप में, एनर्जी ही एटीपी के फॉर्म में क्या हो जाता है? mitochondria में स्टोर हो जाता है। और जब भी आपको किसी काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है तो एटीपी के फॉर्म में आपको एनर्जी प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। अब आपकी जो बॉडी है या हमारी जो बॉडी है वो एटीपी के रूप में ही ऊर्जा लेना पसंद करती है, ठीक है। वो जैसे हमने देखा ना, मशीन में मैकेनिकल ऊर्जा लगती है और आपका इलेक्ट्रिसिटी में और आपका जो मतलब अलग पार्ट में अलग अलग एनर्जी लगती है, वैसी जो हमारी Human body है, हमारी Human body को एटीपी के रूप में ही एनर्जी चाहिए, ठीक है। वो पहचानती है एटीपी रूप, एटीपी को, तभी वो आपको काम करने देती है। अगर आपको एटीपी के रूप में एनर्जी ना मिले तो शायद आप कोई काम ना कर पाओ, ठीक है। इसीलिए mitochondria में एनर्जी को स्टोर किया जाता है एटीपी के रूप में। और एनर्जी बनती कैसे है? तो जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज का mitochondria में क्या होता है? विखंडन होता है। ग्लूकोज छोटे छोटे टुकड़ों में टूटता है mitochondria में, एटीपी के फॉर्म में क्या होता है? स्टोर होता है। और जब भी आपको वर्क करना होता है तो क्या होता है? आपको एटीपी के रूप में या एटीपी के फॉर्म में आपको एनर्जी मिलती रहती है, ठीक है। तो आज हमारा mitochondria होता है ख़त्म। mitochondria के सारे पार्ट्स हमने देख लिया है अलग अलग वीडियोस में। आज हमने फंक्शन ऑफ mitochondria देख लिया। तो वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है mitochondria की, कि जो mitochondria को Power house क्यों कहते हैं, तो बिजली गृह क्यों कहते हैं, आपने ये देख लिया। क्योंकि हमारी बॉडी में काम करने के लिए ऊर्जा की ज़रूरत होती है और वो जो ऊर्जा होती है वो कहाँ स्टोर होती है? mitochondria में एटीपी के रूप में स्टोर होती है। जब कभी आप सोचते हो कि मैं डांस कर लूँ, तो डांस करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए, ऊर्जा चाहिए, तो वो एनर्जी आपको एटीपी के रूप में कौन देता है? mitochondria देता है और बोलता है कर ले डांस, ठीक है। तो यही होता है फंक्शन ऑफ mitochondria, ठीक है। तो आज से आज हम mitochondria को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। तो आज की क्लास हमारी यहीं तक। अगर आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.